दिल्ली में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का इंडिया गठबंधन कितना कामयाब रहा, इस पर एक नजर डालते हैं। दिल्ली में इस बार लगातार तीसरी बार बीजेपी ने सभी सात सीटें जीत ली हैं, लेकिन इंडिया गठबंधन भी अपना प्रभाव डालने में कामयाब रहा है, क्योंकि इंडिया गठबंधन की वजह से बीजेपी उम्मीदवारों का जो जीत का मार्जिन पिछली बार था उसके मुकाबले इस बार बहुत ही कम हो गया है। शुरुआत करते हैं उत्तर पूर्वी दिल्ली से। उत्तर पूर्वी दिल्ली में मनोज तिवारी ने इस बार चुनाव एक लाख अड़तीस हजार वोटों से जीता है, जबकि पिछली बार 2019 में उन्होंने तीन लाख छियासठ हजार वोटों से अपना चुनाव जीता था। कांग्रेस उम्मीदवार को उन्होंने तीन लाख छियासठ हजार वोटों से चुनाव हराया था। नई दिल्ली सीट पर बीजेपी की बांसुरी स्वराज ने इस बार चुनाव जीता है। केवल अठहत्तर हजार तीन सौ सत्तर वोटों से उन्होंने अपना चुनाव जीता है, जबकि पिछली बार 2019 में बीजेपी उम्मीदवार ने दो लाख छप्पन हजार वोटों से नई दिल्ली सीट जीती थी। पश्चिमी दिल्ली की तरफ आते हैं तो पश्चिमी दिल्ली में इस बार जो बीजेपी उम्मीदवार हैं कमलजीत सहरावत, उन्होंने एक लाख निन्यानवे हजार वोटों से अपना चुनाव जीता है, जबकि 2019 में बीजेपी ने इस सीट पर करीब पौने छह लाख वोटों से जीत दर्ज की थी और पूरे दिल्ली में सबसे ज्यादा वोटों से 2019 में यही जीत दर्ज हुई थी। इसके बाद पूर्वी दिल्ली सीट पर आते हैं तो पूर्वी दिल्ली सीट पर इस बार जो बीजेपी उम्मीदवार हैं हर्ष मल्होत्रा, उन्होंने तिरानवे हजार छह सौ तिरसठ वोट से जीत दर्ज की है, जबकि पिछली बार 2019 में इस सीट पर बीजेपी का जीत का मार्जिन तीन लाख इक्यानवे हजार वोटों का था। इसमें अब बात कर लेंगे अगर उत्तर पश्चिम दिल्ली की, तो उत्तर पश्चिम दिल्ली में इस बार बीजेपी की सबसे बड़ी जीत दर्ज हुई है। यहाँ पर कांग्रेस को जो है बीजेपी उम्मीदवार योगेंद्र चंदोलिया ने दो लाख नब्बे हजार वोटों से चुनाव हराया है। हालांकि पिछली बार पांच लाख चौवन हजार वोटों से बीजेपी ये चुनाव जीती थी। तो आप ये मान के चलिए कि पिछली बार जहां बीजेपी का जीत का मार्जिन टॉप पर करीब पौने छह लाख था, तो इस बार दो लाख नब्बे हजार वोट पर आ गया है। और पिछली बार बीजेपी का कम से कम भी अगर कोई उम्मीदवार चुनाव जीता था तो लगभग दो लाख वोटों से वो जीता था, लेकिन इस बार एक लाख से भी नीचे मार्जिन आ गया है। दक्षिणी दिल्ली सीट को देखें तो दक्षिणी दिल्ली सीट पर इस बार करीब सवा लाख वोट से बीजेपी ने जीत दर्ज की है। एक लाख चौबीस हजार वोटों से जीत मिली है। पिछली बार तीन लाख सड़सठ हजार से बीजेपी को इस सीट पर जीत मिली थी। चांदनी चौक बहुत प्रतिष्ठित लोकसभा सीट है। यहां से बीजेपी उम्मीदवार ने केवल नवासी हजार तीन सौ पच्चीस वोटों से जीत दर्ज की है, जबकि पिछली बार दो लाख अट्ठाईस हजार वोटों से बीजेपी उम्मीदवार डॉक्टर हर्षवर्धन यहां से चुनाव जीते थे। बीजेपी का जो वोट शेयर है इस बार 2024 में, वो भी पिछली बार के मुकाबले नीचे आया है। इस बार बीजेपी को चौवन दशमलव तीन पाँच फीसदी वोट मिले हैं, जबकि पिछली बार छप्पन दशमलव नौ फीसदी वोट बीजेपी को मिले थे।
इस बार आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का जो गठबंधन है उसको मिलाकर करीब तिरालीस दशमलव से ऊपर, कुछ ऊपर वोट मिले हैं, जबकि पिछली बार जो दोनों पार्टी अलग अलग लड़ी थी 2019 में, कांग्रेस अलग, आम आदमी पार्टी अलग, तो इनको मिला के भी चालीस दशमलव आठ फीसदी ही वोट मिला था। तो लगभग लगभग मान के चलिए कि लगभग पौने तीन तीन फीसदी के आसपास में इनका जॉइंट जो वोट है वो बढ़ा है। इन दोनों पार्टियों का अलग अलग वोट भी देख लें तो इस बार आम आदमी पार्टी केवल चार सीटों पर चुनाव लड़ी, चौबीस दशमलव एक सात फीसदी वोट उसको हासिल हुआ, जबकि पिछली बार आ, सभी सातों सीटों पर आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ी थी, आ, लेकिन अट्ठारह दशमलव दो फीसदी वोट ही उसको मिल पाया था। तो आम आदमी पार्टी कम सीट पर लड़कर भी इस बार ज़्यादा वोट हासिल कर गई, क्योंकि इंडिया गठबंधन था कांग्रेस के साथ में। जबकि कांग्रेस इस बार तीन सीट पर चुनाव लड़कर लगभग उन्नीस फीसदी वोट, अठारह दशमलव नौ एक फीसदी वोट कांग्रेस को मिले हैं तीन सीट पर चुनाव लड़कर, जबकि पिछली बार सात सीट पर चुनाव लड़ने के बाद उसको बाईस दशमलव छह फीसदी वोट हासिल हुए थे। तो इतना तो जरूर कहा सकता है, कहा जा सकता है कि बेशक इंडिया गठबंधन, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का इंडिया गठबंधन बीजेपी को दिल्ली में चुनाव हराने में कामयाब ना रहा हो, सीट जीतने में कामयाब ना रहा हो, लेकिन टक्कर जो है वो अच्छी देते हुए दिखाई दी है, जिसकी वजह से बीजेपी का जीत का मार्जिन जो लाखों में चल रहा था वो हजारों में भी आ गया। और सीधे सीधे देखें तो जहां टॉप में पिछली बार मार्जिन 6 लाख तक पहुंच रहा था, इस बार 3 लाख तक ही पहुंचता हुआ दिखाई दिया है। Sharad Sharma, NDTV India.